से भी सब को हसाऊंगा डॉक्टर सुरेंद्र दुबेग सुरेंद्र दुबेग जी आप उठके वहां से यहां तक आये तो ऐसा मैसुस हुआ जैसे स्विस बैंक से काला धन भारत वापस लोट आये जब हमारी पत्नी खुस होती है तो कहती है तुम मेरे सोना हो तुम मेरे चांदी हो तुम मेरे मोती हो तुम मेरे धन हो और बाबा राम देव कहते हैं काला धन जब तो होगा जब राखी सावंत का स्वयंबर टीवी पे आता था जब राखी सावंत का स्वयंबर प्रविन जी टीवी पे आता था हमारे गाउं का हर बुढ़ा चस्म पोच के टीवी का अगुम बैढ जाता था हमने का बाबा इस उमर में स्वयंबर से काले ना देना बेटा जब तक सा जब चग शांस है तब तक आस है और यह स्वेंबर में कुण धनुस तोड़ना है इसमें तो अपना भी चांस है अईसा कल्पना तो है जैसे बच्चों के नर्सरी के जी वन में पाठ होते हैं मातरा नहीं होती है अमर घर चल चल अमर घर चल ऐसे पाठ होते हैं निया जी आप भी पढ़ी लिखी होंगे मैं सोचता हूँ इतना तहली तो पढ़ी होंगे नेता चल दिल्ली चल पटना चल टोपी लगा कुरता पहन मंतरी बन हवाला कर घोटा ला कर तीहाड जा वापसा तोपी लगा क्या बात में बाँ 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 तीचर पढ़ाओ बच्चों ने कहा टीचर पढ़ाओ, टीचर पढ़ाओ, टीचर ने कहा देमाग मत खाओ कल गाय पे निबंद लिखवाया था, जाओ पती पर निबंद लिख कर ला बच्चों ने लिखा पती एक दैनी या पालतू प्राणी है पती एक दैनी पालतू परानी है जिसे हम मनुस्य भी कह सकते हैं शादी के पहले पती सामान्यत 좌ltal human अधे ही होता है पती की दो आखे होती हैं जिनसे वो अलटर्नेट देखता है पती के प्रकार हिंदुस्तान में पती के दो प्रकार पाए जाते हैं एक जोरू का गुलाम, सेलेज जी, एक जोरू का गुलाम, दूसरा जोरू का बासा, जोरू का गुलाम, ये सस्ती, सुन्दर और टिकाउ नसल है, ये बहुतायत मातरा में पाई जाती है, जोरू का बासा, ये प्रजाती, धीरे, धीरे, लूप को हो रही है, जितने लोग बैठें, दिन में एक ड्यालाग बीज बार बोलते हैं, टाइम नहीं है, पूरा हिंदुस्थान कहता है, टाइम नहीं है, और हमारी आबादी एक सो इकीस करोण हो गई, टाइम नहीं है तो इतनी, तो टाइम मिल जाए तो कितनी, जिसको देखो टाइम नहीं है, अच्छा आज कल क्या है, रहे सहे में आज टाइम नहीं है, व्यापारी के पास परिवार के लिए, टाइम नहीं है, नेता के पास सरकार के लिए, टाइम नहीं है, पुलिस के पास के लिए और टाइम नहीं है शिक्छक के पास शिर्षा के लिए टाइम नहीं है तैइम Means अगर कोई बेबस ओरत सड़क पर इजद बजाने के लिए गुहार लगाए कोई अंधा सड़क पार करने के लाठी time कोई विदेशी सरहत पार करके हिंदुस्तान में गुज जाए और कोई बंबई में आतंक मचाए कभी मत कहिएगा टाइम नहीं है